वीडियो देखने वाले सभी लोगों को मेरा नमस्कार। और आज सबसे पहले राम मंदिर की बनने की जो भूमि पूजन हो रहा है, उसके लिए आप सभी लोगों को बधाई। और कहीं ना कहीं हम लोग ये प्रयत्न करें, हमेशा ये प्रयत्न करते रहें कि देश हमारा मजबूत हो। अब मैं आता हूं आज के इस वीडियो पे। Pakistan ने क्या किया, एक नया चाल चल के भारत के टेरिटरी को, जो कभी उसको क्लेम नहीं करता था वो, जी हाँ, कभी उसको अपने नक्शे में नहीं दिखाता था, क्लेम किया है एक आध बार 1948 के ज़माने में, उसके बाद कभी भी भारत को अपने नक्शे में नहीं दिख, उस एरिया को अपने नक्शे में नहीं दिखाता था। लेकिन अब क्या किया है, पाकि, Pakistan ने एक नया मैप जारी किया है और नया मैप जारी करके ये अपने मैप में हमारे टेरिटरी को भी दिखा दिया गया है, हमारे क्षेत्र को भी दिखा दिया गया है। आजकल हमारे पड़ोसियों में एक अजीब परंपरा शुरू हो गई है, जी हाँ, दूसरे को, भूमि को, दूसरे के टेरिटरी को अपने मैप में दिखा देना। लेकिन उनको ये भी समझना चाहिए, दिखाने को तो आप पूरे इंडिया को अपने मैप में दिखा सकते हो, लेकिन आप एक इंच जमीन ले भी सकते हो कि नहीं ले सकते हो, ये तो आपको सोचना है। आखिर Pakistan ने किया क्या है, मैं ये आपको बताता हूं। आज एक और बातों से महत्वपूर्ण है, आज की तिथि एक और बात के लिए महत्वपूर्ण है। आर्टिकल 370 का आज ही के दिन खात्मा हुआ था इंडिया से। जी हाँ, जम्मू कश्मीर वाला जो में 370 आर्टिकल लगता था, एक दो इस दो विधान दो संविधान था, उसका खात्मा किया गया था। और Pakistan बिलबिलाते रहा, फटफटाते रहा, जितना चिल्लाना हो सकता था चिल्लाया, वर्ल्ड फोरम में चिल्लाया, लेकिन कहीं भी उसकी दाल नहीं गली। एक आध कंट्री को छोड़ दीजिए, मलेशिया हो गया, तुर्की हो गया, वो यूएनए में जाके बोला Pakistan के लिए, कश्मीर के लिए, इसके अलावा कोई भी नहीं बोल सका। लेकिन देखिए, जिस प्रधानमंत्री मलेशिया के ने बोले थे Pakistan के लिए, उनकी प्रधानमंत्री की कुर्सी ही चली गई। और अभी Pakistan ने क्या किया है कि अब अपने नागरिकों को बताने के लिए, क्योंकि आर्टिकल 370 हट गया, Pakistan कुछ नहीं कर सका, तो अपने नागरिकों को दिखाने के लिए हम क्या बना रहे हैं, आर्टिकल 370 खात्मा दिवस बनाएंगे आज। जी हाँ, हमने हटाया आर्टिकल 370। Pakistan क्या किया, एक नया मैप जारी किया पूर्व संध्या पे 4 अगस्त को। उस मैप में क्या किया कि आज तक Pakistan ये बोलता था कि हम कश्मीर के नागरिकों को सेल्फ डिटर्मिनेशन देंगे। जी हाँ, वो अपने हिसाब से चूज करें, इंडिया में रहे, Pakistan में रहे, जहां भी रहे, या इंडिपेंडेंट कंट्री रहे। कल Pakistan ने एक चीज खत्म कर दी कि अब कश्मीर सो कॉल्ड जो लोग बोलते थे कि हम इंडिपेंडेंट कंट्री रहेंगे, वो कंट्री नहीं रह सकते, क्योंकि Pakistan ने पूरा कश्मीर और जो गिलगिट बाल्टिस्तान वाला एरिया है उसको और आज़ाद कश्मीर पीओके को क्या बोलता है Pakistan? गिलगिट बाल्टिस्तान। पीओके को पाकि, हम लोग पीओके बोलते हैं, Pakistan उसको क्या बोलता है? आज़ाद कश्मीर। दो भागों में बांट रखा है, एक भाग को आज़ाद कश्मीर बोलता है, एक भाग गिलगिट बाल्टिस्तान में आता है। तो दोनों को अपने एरिया में दिखाया। ऑफ कोर्स अक्साई चीन वाला जो एरिया था, पीओके वाला, अक्साई चीन जो था, जो Pakistan ने गिफ्ट कर दिया चाइना को, उस एरिया को अपने में नहीं दिखाया, क्योंकि चाइना तो उसका है ही, करता धरता ही है चाइना, और चाइना का ही तो वो सबऑर्डिनेट स्टेट है, उसको नहीं दिखाया और वो एरिया को दिखा दिया, जिससे ये बातें क्लियर हो गई कि Pakistan सिर्फ ये दुनिया को दिखावे के लिए ये बात बोलता था। और जो लोग, कुछ लोग ये मानते थे कि हम वहाँ के वो रहेंगे, हम हमारा नया कंट्री बनेगा जम्मू एंड कश्मीर, वो कुछ भी होने वाला नहीं है, आपका कल्याण कर दिया Pakistan ने। ये चीज़ें तो थी, हरकतें तो पहले भी हो रही थी, लेकिन Pakistan ये दुनिया को दिखाता था। अब Pakistan के जो फॉरेन मिनिस्टर थे उन्होंने पब्लिकली बात, ये बातें कबूल की। और भी एक चीज़ें किया गया, Pakistan ने अब इंडियन ऑक्यूपाइड कश्मीर नहीं बोलेगा जो इंडिया के क्षेत्र में, अब उसको बोलेगा इंडियन इलीगली ऑक्यूपाइड कश्मीर। उससे क्या बदल जाता है ऐसा तो वही जाने। और आइए अब Junagadh, जो Junagadh एरिया है उसको Pakistan ने अपने टेरिटरी में दिखा दिया, अब इससे क्या बदल जाएगा? आखिर हुआ क्या था आज़ादी के समय, वही Junagadh जहाँ के नवाब Pakistan भागे थे 1947 में, तो अपनी बीवी को भी यहीं छोड़ दिए थे, लेकिन कुत्ते को लेके भागे थे। जी हाँ, एक्चुअली क्या है, इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन के तहत जो कर, जो रियासत इंडिया में मिल सकती थी इंडिया में मिली, जो रियासत Pakistan में मिल सकती थी Pakistan में मिली। लेकिन वो इंडिया के नज़दीक था और 80 परसेंट से ज़्यादा आबादी अभी भी वहाँ सतासी परसेंट आबादी हिंदुओं की है। बट वहाँ के जो नवाब थे वो नवाब ने क्या किया, Pakistan के साथ इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन पे हस्ताक्षर कर दिया मोहम्मद अली जिन्ना के तहत और Pakistan में विलय कर दिया। पर चूंकि वहाँ की आबादी हिंदुओं की थी और लोकेशन भी फार बहुत दूर था Pakistan से, समुद्र को छोड़ दीजिए, बहुत दूर था और इंडिया के नज़दीक था और आबादी 80 परसेंट से ज़्यादा हिंदुओं की थी। तो फिर सरदार वल्लभ भाई पटेल आए, सरदार वल्लभ भाई पटेल बोला नहीं ऐसा नहीं चलेगा, इसमें आप सेल्फ डिटर्मिनेशन कराओ, वोटिंग कराओ, जहाँ यहाँ के लोग जहाँ चाहेंगे वहाँ रहेंगे। फाइनली वहाँ के नवाब क्या किए, इंडियन आर्मी भी उस बॉर्डर के नज़दीक गई क्योंकि Pakistan में ऑलरेडी विलय हो चुका था। तो वहाँ के नवाब भाग गए Pakistan और अपने बीवियों को भी छोड़ दिए, कुत्ते को लेके भाग गए। अब उनकी सारी आदमी वहीं रहते हैं, Pakistan में ही रहते हैं। हालांकि जो इंडिया ने वादा किया था कि सेल्फ डिटर्मिनेशन होगा, वो वोटिंग हुआ वहाँ और सिर्फ इक्यानवे लोगों ने Pakistan के पक्ष में मतदान किया और सभी लोगों ने इंडिया के पक्ष में मतदान किया।
फाइनली एक लाख नब्बे हज़ार के करीब लोग थे, एक लाख नौ हज़ार ऐसा ही कुछ लोग थे। तो वो सारी इंडिया के तरफ़ किए और फाइनली Junagadh इंडिया में मिल गया और Pakistan इसको यूएनओ ले गया उन्नीस सौ अड़तालीस में। यूएन ले गया, लेकिन Pakistan का तो सारा मेन मुद्दा था कि हम कश्मीर लेंगे, तो यूएन में कभी ये सारी चीज़ें डिस्कस ही नहीं हुई और कश्मीर पे ही सारा ध्यान रहा और कभी भी इस एरिया को Pakistan अपने एरिया में नहीं दिखाता था। एक और एरिया है गुजरात का सर क्रीक, उसको अपने एरिया में दिखाता है, पहले भी दिखाता था कुछ हद तक। और अब Junagadh को नया पैतरा चल के Junagadh को दिखाया, उससे क्या बदल जाएगा? जब तुम एक इंच जमीन नहीं छोड़ सकते, हम कैसे अपना एक इंच जमीन छोड़ सकते हैं? नेपाली के लिए भी बोलते हैं कि अगर आपके अंदर राष्ट्रीयता उबाल पड़ी है तो हमारे खून में भी, हमारे रगों में भी खून ही दौड़ता है, पानी नहीं दौड़ता है, याद रखिएगा। तो ये सारी सिचुएशन हुआ है, इससे कुछ बदलाव नहीं होगा। हो सकता है कि यूएन में Pakistan फिर ये मामला उठाए, लेकिन आप जानते हैं कि पिछला साल चाइना के मदद से Pakistan सिर्फ एक इनफॉर्मल मीटिंग करा सका आर्टिकल 370 हटने पर। तो अब Pakistan को कोई सुनेगा नहीं यूएन में, क्योंकि इंडिया उससे कहीं ज़्यादा ताकतवर है। एक चाइना को छोड़ दीजिए और एक आध कंट्री और नेपाल उपाल सपोर्ट कर दे, वो अलग बात है। अभी तक आप मेरा वीडियो देख रहे हैं, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर मेरा ये एक्सप्लेनेशन आपको पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।